जो नेक्स्ट टॉपिक है वो मार्केट डिमांड कर्व है। इसके अंदर हम पहले हमने जो ये बनाया था it was a demand of individual consumer, एक शख्स की एक कंज्यूमर की डिमांड थी। यहाँ पे हम कह रहे हैं we have three consumers. देखिए हमारी इकोनॉमिक्स की जो लाइफ होती है वो भी इतनी सिंपल नहीं होती, एक वक्त में कई कई कंज्यूमर होते हैं जो प्रोडक्ट को ख़रीद रहे होते हैं। तो यहाँ पे हम एक सिंपल सा मॉडल बनाने की कोशिश करते हैं कि if we have three consumers and all of them are purchasing ghee, तो उनकी डिमांड का क्या इफेक्ट होगा जब हमारी प्राइस कम होने लग जाए। अब consumer individual demand curve A, यानी जब एटी प्राइस थी तो ए कंज्यूमर ने फाइव के जी डिमांड किया, जब सेवेंटी थी तो उसने एट के जी डिमांड किया, जब सिक्सटी थी तो उसने टेन के जी डिमांड किया, जब फिफ्टी थी तो उसने फिफ्टीन के जी डिमांड किया। इसी तरह बी की डिमांड है हमारे पास और सी की है। एग्रीगेट कहते हैं मजमुए को, यानी मिला के किसी चीज़ को देखना। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे हम इन तीनों को प्लस कर देंगे। ये वही डिमांड का टेबल है जो मैंने बनाया हुआ है। ये देखें एटी सेवेंटी सिक्सटी फिफ्टी है और इनकी डिमांड जो है चेंज है, लेकिन एक चीज़ जो है वो आ, आ, जो हमारे पास है वो हमें क्या नज़र आ रही है कि इनका घी की प्राइस जो है वो कम हो रही है, तो जो सारे कंज्यूमर हैं वो अपनी डिमांड को बढ़ा रहे हैं because of the law of demand. Aggregate demand हमने कैसे ली है, five plus twenty plus ten is equal to thirty five, यानी ये मजमूई तलब है तीनों की, A plus B plus C, ठीक, थर्टी फाइव हो गया। कब, जब प्राइस ऑफ घी एटी थी तो मजमूई तौर पे मार्केट में थर्टी फाइव के जी डिमांड किया जा रहा था घी। जब सेवेंटी थी तो eight plus thirty plus twelve fifty demand थी। जब सिक्सटी प्राइस थी तो ten plus forty plus fifteen sixty five demand थी। ये नहीं प्लस करना आपने, प्राइस नहीं प्लस करनी, मैं आपको प्राइस बता रही हूँ, प्लस आपने ये तीनों चीज़ें जो हैं वो करनी है, ठीक, ये प्लस करनी है हमने। फिर जब फिफ्टी थी तो fifteen plus fifty and plus twenty eighty five demand थी। अब हम इसका भी एक जो है वह मार्केट डिमांड, अब ये हमारे पास मार्केट डिमांड आ गई है, इसको भी हम मार्केट डिमांड कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे आप क्वांटिटी डिमांडेड लेंगे और यहाँ पे हम ये प्लॉट करेंगे, ठीक है, एग्रीगेट डिमांड, और यहाँ पे हम ये पहला कॉलम यानी आखिरी कॉलम हम यहाँ प्लॉट करेंगे, पहला कॉलम हम यहाँ प्लॉट करेंगे, and you will get a demand curve will be like this, ठीक है। ये आप लोगों ने अपनी नोटबुक्स पे बनाना है वैल्यूज़ के साथ, और फिर आपने देखना है कि आपको ये ग्राफ बनाना समझ में आया है या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे से कंटिन्यू करते हैं, वो हमारे पास है main characteristics of demand curve. वो क्या है कि demand curve describes the functional relationship between the price and the quantity demanded of commodity. Q D is a function of P. Hence price is independent variable and quantity depends on it. Price independent variable का मतलब यह है कि प्राइस खुद डिटरमिन हो रही है, क्यू डी उसे इफेक्ट नहीं कर रहा, लेकिन क्यू डी जो है वो खुद प्राइस के ऊपर डिपेंड कर रहा है। और सेकंड इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि नॉर्मली डिमांड का भी नेगेटिवली स्लोप, जिसकी शेप है that is a negatively slope and falls from downward from left to right, downward from left to right, down negatively slope है, और it falls from downward and left to right, इसकी वो होती है। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन हमारे पास आ जाता है, that is why demand curve is negatively slope. ये क्यों नेगेटिवली स्लोप होती है? तो सबसे पहले entry of new buyers, price effect, because whenever there is a decrease in price तो न्यू जो कंज्यूमर्स होते हैं ना वो उस प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं जो पहले वो नहीं ले रहे थे, लेकिन अब वो उसको लेने लग जाते हैं। तो एंट्री ऑफ न्यू बायर्स जो है वो क्यूडी को इंक्रीज़ कर देता है और ये हमारे पास नेगेटिवली स्लोप बन जाती है। सेकेंड है इनकम इफेक्ट। जब हमारी किसी भी चीज़ की प्राइस कम होती है तो इन इनडायरेक्टली हमारी इनकम बढ़ जाती है। Like you have hundred rupees, अच्छा सौ रुपये हमारे बीस साल पहले भी थे, आज सौ रुपये हमारे पास आज भी हैं, लेकिन हम कहते हैं सौ बीस साल पहले हम सौ रुपये में बहुत चीज़ें ले लेते थे। It means at that time purchasing power of the money was more than today. आज जो परचेजिंग पावर है उससे कहीं ज़्यादा परचेजिंग पावर तब थी, हम सौ रुपये में हम बहुत सारी चीज़ें ले सकते थे, अब नहीं ले सकते। तो बिल्कुल यही इफ़ेक्ट हमारा डिमांड में आता है। अगर आपके पास कुछ इनकम है लाइक फाइव हंड्रेड है और आप मार्केट में कोई चीज़ ख़रीदने जा रहे हैं तो उसकी कीमत कम हो गई है, it means now you can afford more. इसका मतलब यह कि आप फाइव हंड्रेड में वही चीज़ ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में आपकी इनकम उतनी ही है। तो इनकम इफेक्ट मीन्स ये actual income will remain the same, लेकिन प्राइस कम होने से now you can you have more purchasing power, now you can purchase more of the product. इस वजह से भी लोग ज़्यादा लेते हैं, नेगेटिवली स्लोप बनता है हमारे पास डिमांड कर्व। फिर सब्सटीट्यूशन इफेक्ट है। अब सब्सटीट्यूशन इफेक्ट क्या आता है कि we start purchasing the substitutes, like rice की कीमत बढ़ जाती है तो लोग गंदम को ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, ठीक है, that is a substitution effect. या स्प्राइट की प्राइस कम हो रही है तो लोग सेवन अप छोड़ के भी स्प्राइट पीने लग जाएंगे। तो ये हमारे पास क्या होता है कि consumer feel that this commodity is relatively cheaper, therefore its demand increases, while on the other hand the demand of the substitute good will decrease. ठीक है। एंड फोर्थ हमारे पास है diminishing marginal utility. According to the diminishing marginal utility every new unit gives less utility than the previous, so additional unit can be demanded only at the less price. ठीक है, अब डिमिनिशिंग का मतलब होता है कम होना, मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ से हम कोई फ़ायदा हासिल कर रहे हो, अफादा या तस्कीन, तस्कीन is the best better word, तस्कीन हासिल कर रहे हो। अच्छा, अब ये law of diminishing marginal utility वैसे हम ये डिटेल से भी करेंगे, मैं मुख्तसरन आपको यह समझा दूँ कि आप कॉलेज से थके हुए घर जाते हैं और आप पानी का एक गिलास पीते हैं, आपको सेटिस्फेक्शन होती है, दूसरा पीते हैं होती है, तीसरा, फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होने लग जाती है। इसका मतलब ये है कि आप जैसे जैसे ज़्यादा यूनिट कंज्यूम करते हैं ना तो आपके पास के पास जो उसकी डिमांड है ना वो कम होती है। तो ये लॉ हमारा law of diminishing marginal utility कहलाता है। तो इस वजह से भी जो लोग होते हैं वो लोअर प्राइस चार्ज करते हैं, क्योंकि अब उनकी वो डिमांड नहीं रह रही होती, जो वो पहले चीज़ें ले चुके होते हैं, डिमांड कर चुके होते हैं, लेकिन अब उनकी उस तरह से ख्वाहिश नहीं होती। That's why इसका जो स्लोप है वो नेगेटिव होता है। और दूसरे अल्फाज में, आम अल्फाज में, आसान अल्फाज में इन्होंने क्या पूछा हुआ है कि why there is a negative relationship between price and demand, कि प्राइस एंड डिमांड के दरमियान नेगेटिव रिलेशनशिप क्यों है या ये इनके दरमियान इन्वर्स रिलेशनशिप क्यों है। तो we have these four reasons कि हमारे पास इसके रिलेशनशिप ऐसा होने के ये रीजंस हैं।